शासन की प्रयाप्त व्यवस्ताओं के बीच नगरपालिका के जिम्मेदारों की लापरवाही कही ना कही सामने आई जाती है नीमस शहर में जहां एक और प्रत्य एक घर के बाहर नल की कनेक्शन है और घर घर पानी पहुचाने के व्यवस्ता भी सुचारू है लेकिन ऐसी स्थतियों में शहर के कुछ शेत्रों से पानी के लिए परेशान हो रहे लोगों की तस्विरे निकल कर आती है जो एक चिंता की बात है शहर के एकता कोलोनी बस्ती में दरसल नगरपालिका द्वारा नल के कनेक्शन तो दिये गए लेकिन नगरपालिका के जिम्मेदार इस पूरे शेत्र में नल कनेक्शन करना या करवाना भूल गए जिसके चलते इस शेत्रे के कुछ लोगों को पीने के पानी के लिए काफी समस्याओं का सामना करना पड़ता है एकता कोलोनी के पानी के लिए परेशान स्थानी रहवासियों ने कहा कि नगरपालिका में काफी शिकायाती की लेकिन कोई सुनवाई नहीं हुई उन्होंने कहा कि अब ऐसी भीशन गर्मी पानी की किलत आने पर दो-दो किलोमिटर जा कर पानी लाना पड़ता है इस्थानी रहवासियों ने कहा कि नगरपालिका के एकता कोलोनी के आधे शेत्रों में नल कनेक्शन कीए और आधे में नल कनेक्शन का कारी नहीं हुआ जिसके चलते इन समस्याओं का सामना करना पड़ रहा है और दूर दूर से अपनी गाड़ी साइकल वस्तर पर रखकर पीने के पानी को घर तक ले जा रहे हैं पीचा जाते रोड पे चड़ जाते अब गाड़ी मोटर का साधन है क्या पता कुछ हो जाए हमेर घर पे लनल लगवाना जरूरी समस्या आती है है बहुत दूर से लाना पड़ता है और यह पानी है को इसा यह फास पानी है हमारे बांटी इन के लिए आपको रखकर पाणी के नले इनके लिए आंको किलो या 1.5-1.5 kms तर लाना पड़ता है तर बहुत बहुत है पानी के लिए दरूदा बाइक से लेगे याते, साइकल से लेगे याते, सीर पे पगड के लिए जाना पड़ता है, अब अगर करने, आदे मुल्य में और आदे मुल्य में नादे